हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल learn technical में। फिर से दोस्तों नई रिक्रूटमेंट की इंफॉर्मेशन लेके आया हूँ। रिक्रूटमेंट दोस्तों एक प्राइवेट कंपनी की तरफ से है, Calcom Vision Limited की तरफ से रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन निकाला गया है। Apprenticeship की पोस्ट के लिए आवेदन मांगे गए हैं और जैसे ही आप Apprenticeship कंप्लीट कर जाएंगे उसके बाद जो है वो कुछ कैंडिडेट को मौका मिलेगा उसी कंपनी में काम करने का, और ये नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है। इसके अलावा दोस्तों डिप्लोमा वाले बिल्कुल एलिजिबल हैं, डिप्लोमा के अलावा और कोई एलिजिबल नहीं है, अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अगर आपने पहले से जो है वो Apprenticeship कर रखी है या पहले से आपके पास एक से लेके दो साल तक का एक्सपीरियंस है, यानी कि आप एक्सपीरियंस्ड कैंडिडेट हैं, तो आप बिल्कुल एलिजिबल नहीं हैं, आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। एक इंसान एक लाइफ में जो है वो एक ही Apprenticeship के लिए अप्लाई कर सकता है लीगली। इसके अलावा दोस्तों ऑनलाइन मोड से आपको आवेदन करना है, आवेदन करने की कोई फीस नहीं रखी गई, कोई एग्जामिनेशन जो है वो कंडक्ट नहीं करा जाएगा, डायरेक्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी और इसी के अकॉर्डिंग जो है आपका सिलेक्शन हो जाएगा, किसी तरह का एग्जामिनेशन नहीं होने वाला है। इसके अलावा दोस्तों स्टाइपेंड की बात करें, टेन थाउजेंड पर मंथ तक आपको स्टाइपेंड उनकी तरफ से दिया जाएगा, हर मंथ मिलेगा। एक साल का ये ट्रेनिंग पीरियड रहेगा। जिनको पहले से पता है Apprenticeship एक साल या दो साल की होती है, उनको जो है वो ऑलरेडी ये सारी चीज़ें पता है। जिन लोगों को नहीं पता है उनको मैं बता देता हूँ कि Apprenticeship एक साल की होती है, एक साल के बाद आपको ये जॉब छोड़नी पड़ती है। लेकिन ऐसा ये कंपनी बोल रही है क्योंकि इनकी नोटिफिकेशन में ऐसा लिखा हुआ है कि वो Apprenticeship करवाते हैं और उसके बाद कुछ कैंडिडेट को वो मौका भी देंगे उसी कंपनी में काम करने का, जिसमें ऑफकोर्स आपकी सैलरी जो है वो थोड़ी बढ़ जाएगी। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कौन कौन से बैच एलिजिबल हैं। तो डिप्लोमा अगर आपने कर रखा है two thousand twenty, two thousand twenty one batch वाले और two thousand twenty one से two thousand twenty two batch वाले, ये लोग एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। इनके अलावा कोई और बैच एलिजिबल नहीं है। डिसिप्लिन की बात करें, मैकेनिकल में कर रखा है एलिजिबल है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग वाले एलिजिबल हैं, ट्रिपल ई वाले एलिजिबल हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग वाले, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग वाले एलिजिबल हैं। seventy five total number of vacancies हैं, दस जो है वो मैकेनिकल के लिए, उसके अलावा इलेक्ट्रिकल के लिए फिफ्टीन है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के लिए ट्वेंटी फाइव और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग के लिए ट्वेंटी फाइव है। टेन थाउजेंड पर मंथ आपको स्टाइपेंड जो है वो उनकी तरफ से दिया जाएगा। इसके अलावा जो डिप्लोमा अगर आपने कर रखा है तो रिकॉग्नाइज्ड कॉलेज से जो है वो किया होना चाहिए। एज जो है वो एज पर Apprenticeship रूल के अकॉर्डिंग रहेगी। अगर आपका जो है वो पासिंग ईयर वही है जो उन्होंने मांगा है तो एज की आप परवाह मत कीजिए। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो है वो अगर आप रिजर्वेशन जो है वो सर्च कर रहे हैं तो रिजर्वेशन आपको मिलेगी। अगर आपके पास प्रॉपर सर्टिफिकेट है, एस सी एस टी को रिजर्वेशन जो है वो गवर्नमेंट रूल के अकॉर्डिंग दी जाएगी। इसके अलावा दोस्तों ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग की बात करें तो एक साल का ये ट्रेनिंग पीरियड रहेगा, उसके बाद आपको छोड़ना पड़ सकता है, लेकिन कुछ कैंडिडेट को मौका मिलेगा उसी कंपनी में काम करने का। रजिस्ट्रेशन कैसे करनी है, जिन लोगों ने पहले से जो है वो रजिस्टर कर रखा है बी ओ ए टी की जो है वो वेबसाइट पर जाकर, तो उनको दोबारा से करने की ज़रूरत नहीं है, वो सिंपली टाइप कर सकते हैं वहाँ पे इस्टेब्लिशमेंट में कंपनी का नाम और यहाँ पे सर्च यूज़र आईडी भी उन्होंने दे रखी है। बाकी जिन लोगों ने रजिस्ट्रेशन नहीं करा उनको जो है यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना है, इनरोल करना है। इनरोल करने के बाद इनरोलमेंट नंबर मिल जाएगा, इस्टेब्लिशमेंट वाला सेक्शन खुल जाएगा, वहाँ पे इस्टेब्लिशमेंट सर्च करिए और क्लिक here to apply पे क्लिक करके आप अप्लाई कर देंगे। बाकी यहाँ तक पहुँचने का लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, उसके साथ सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स मिल जाएंगे। वहाँ पे आपको टेलीग्राम का भी लिंक मिल जाएगा, अगर आप टेलीग्राम पे हमसे जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम पे भी जुड़ सकते हैं। इसके बाद दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में कुछ भी डिटेल में जो है वो नहीं बताया गया है। बाकी फिफ्टींथ जून से जो है आवेदन शुरू हो रहे हैं, पंद्रह जून से आवेदन शुरू होंगे, अभी शुरू जो है वो नहीं हुए हैं। पंद्रह सात यानी कि फिफ्टींथ ऑफ जुलाई तक चलेंगे, इसी के बीच में आपको अप्लाई करना है। बाकी रैंक लिस्ट जो है वो मार्क्स के अकॉर्डिंग बनाई जाएगी, कितने मार्क्स आपने डिप्लोमा में अर्न करे हैं उसी के अकॉर्डिंग जो है आपका ये मेरिट लिस्ट निकालेंगे और आपका सिलेक्शन हो जाएगा। वो बीस सात को जो है यहाँ पे लिखा गया है और ये नोएडा में लोकेशन रहेगी, वहीं पे आपको जो है वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए भी जाना होगा और कल को आपको अगर काम करना पड़ेगा तो उसी लोकेशन पे काम भी करना पड़ेगा। बाकी दोस्तों यहाँ पे जो है वो सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन कब है, डेट ऑफ ज्वाइनिंग कब है, ये आपको बाद में आपके ईमेल पे बता सकते हैं या उनकी वेबसाइट पर भी ये अपलोड कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे उसी जो है वो नोटिफिकेशन में ये जानकारी भी लिखी गई है कि वो जो है वो हो सकता है आपको जॉब का भी जो है मौका उनकी तरफ से दिया जाए। तो ये जानकारी दोस्तों दी गई उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। ये नोटिफिकेशन अगर आप ढूंढ रहे हैं तो नोटिफिकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके रीड करिए। अगर आपको लगता है आप एलिजिबल है, Apprenticeship करने का मूड बना चुके हैं, तो यहाँ पे आप इस जो है वो रिक्रूटमेंट के लिए जा सकते हैं। यही था दोस्तों आज की इस वीडियो में। थैंक यू वेरी मच इस वीडियो को देखने के लिए। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। वीडियो से रिलेटेड क्वेश्चंस कमेंट सेक्शन में पूछिए, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।